नमस्कार, मैं doctor P K Dhayal Morarka government PG college Jhunjhunu से एसोसिएट प्रोफेसर <clears throat> बोल रहा हूँ। बीकॉम पार्ट सेकंड के विद्यार्थियों के बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में दो पुस्तक हैं। पेपर फर्स्ट में चलन में है कंपनी अधिनियम एवं सचिवीय पद्धति और द्वितीय पेपर है प्रबंध। आज हम कंपनी अधिनियम के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले छात्रों को मेरी ओर से सलाह रहेगी कि यदि वे पुस्तक बाज़ार से क्रय करना चाहते हैं तो चूँकि कंपनी अधिनियम 2013 नवीन कंपनी अधिनियम लागू हो चुका है, इसलिए वे 2013 के बाद की पुस्तक ही बाज़ार से क्रय करें। पुरानी पुस्तकों में कंपनी अधिनियम के 2013 के नवीन प्रावधान उपलब्ध नहीं होंगे, इसलिए पुरानी पुस्तक से अध्ययन नहीं करें। 2013 के बाद कोई भी छपी हुई पुस्तक कंपनी अधिनियम की लेवें और उससे अध्ययन करें। अब बात करते हैं अपन कंपनी अधिनियम एवं सचिव पद की पुस्तक की। इस पुस्तक में हम अध्ययन करें, करते हैं कि कंपनी अधिनियम के प्रावधान भारत में पंजीकृत या व्यवसाय करने वाली सभी प्रकार की पंजीकृत कंपनियों पर कंपनी अधिनियम लागू होता है। भारत में ब्रिटिश शासन के समय से ही कंपनी अधिनियम इस तरह की कंपनियों पर लागू होता है और हमारा जो अब वर्तमान में 2013 से पूर्व में जो कंपनी अधिनियम 1956 मूल रूप से चल रहा है, इस 1956 कंपनी अधिनियम में आमूलचूल परिवर्तन कर 2013 में एक नवीन कंपनी अधिनियम का निर्माण कर दिया गया है। 1956 का जो कंपनी अधिनियम है वो ब्रिटिश काल की जो ब्रिटिश में कंपनी अधिनियम संचालित था, जो सन अठारह ईस्वी में कंपनी अधिनियम ब्रिटिश में बनाया गया था, जो शाही अधिकार पत्र द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी। उस काल में एक कंपनी अधिनियम बनाया गया था और उसी कंपनी अधिनियम के आधार पर भारत में भी 1850 में प्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी अधिनियम बनाया गया, जो इंग्लैंड की सन अठारह के कंपनी संबंधी कानून से मिलता जुलता था। इस अधिनियम की एक सबसे बड़ी कमी ये थी कि इसमें कंपनी के सीमित दायित्व के तत्व को मान्यता नहीं दी गई थी। किंतु भारत में सन अठारह सत्तावन में नया संयुक्त पूंजी कंपनी अधिनियम पारित करके इस कमी को कुछ सीमा तक दूर कर दिया गया। इस अधिनियम के अनुसार बैंकिंग एवं बीमा कंपनियों को छोड़कर सभी व्यवसायों के लिए सीमित दायित्व वाली कंपनी की स्थापना की जा सकती थी। परंतु धीरे धीरे 1860 में नया कंपनी अधिनियम पारित किया गया एवं बैंकिंग एवं बीमा कंपनियों को भी सीमित दायित्व रखने की छूट दे दी गई। सीमित दायित्व का अभिप्राय यहाँ पर यह है कि कंपनी में इन्वेस्ट करने वाले या पैसा लगाने वाला कोई भी इन्वेस्टर की दायित्व उसकी द्वारा दिए गए दायित्व का वचन या इन्वेस्टमेंट की सीमा तक ही रहेगा। इसके बाद में समय में एवं परिस्थितियों में परिवर्तन होता हुआ और निरंतर कुछ नए प्रावधान कंपनी अधिनियम में लागू किए जाते रहे। फलतः 1860 के बाद क्रमशः अठारह सौ छियासठ, अठारह सौ बयासी, उन्नीस सौ तेरह तथा 1956 में एक के बाद एक नए कंपनी अधिनियम बनाए गए। कंपनी अधिनियम 1956 स्वतंत्र भारत का पहला अधिनियम था, जो कंपनियों के नियमन एवं नियंत्रण हेतु बनाया गया था। यह अधिनियम लगभग छह दशकों तक प्रभावी रहा। इस अवधि में भी इस कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन पर भी में भी अनेकों बार संशोधन किए गए, किंतु सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों में परिवर्तन के दौर में यह कंपनी अधिनियम भी अपर्याप्त सिद्ध हुआ और देश में एक नई कंपनी अधिनियम की आवश्यकता अनुभव की जाने लगी। फलतः बीसवीं शताब्दी के अंतिम दशक तक इस अधिनियम के स्थान पर एक संपूर्ण नए अधिनियम की स्थापना के प्रयास प्रारंभ कर दिए गए। इस 1956 कंपनी अधिनियम जो कि चलता रहा नवीन कंपनी अधिनियम की स्थापना तक, नवीन कंपनी अधिनियम का मतलब 1913 में जो नया बनाया गया, उससे पूर्व तक कंपनी अधिनियम जो प्रचलन में था उन्नीस सौ छप्पन, इसमें <clears throat> कुछ परिवर्तन किया गया, संशोधन किया गया, विचार विमर्श के बाद में एक नया अधिनियम बनाया गया।
और इस उन्नीस सौ छप्पन अधिनियम को प्रतिस्थापित करने के लिए लोकसभा द्वारा 18 दिसंबर 2012 को तथा राज्यसभा द्वारा 8 अगस्त 2013 को पारित किया गया। तत्पश्चात भारत के महामहिम राष्ट्रपति ने इस विधेयक को 29 अगस्त 2013 को अपनी सहमति प्रदान की तथा यह विधेयक अधिनियम बन गया। अब जो वर्तमान में है वो है कंपनी अधिनियम 2013। अब हम कंपनी अधिनियम 2013 के बारे में चर्चा करेंगे कि इसमें क्या नया है और क्या इसमें परिवर्तन किए गए हैं, जो पूर्व की कंपनी अधिनियम में थे उनमें परिवर्तन किए गए हैं और नवीन क्या जोड़ा गया है। सबसे पहले तो ये अधिनियम कहाँ लागू होता है? ये कंपनी अधिनियम संपूर्ण 2013 से संपूर्ण भारतवर्ष में लागू होता है। क्योंकि अधिनियम है तो इसमें धाराएँ बनती हैं, परिशिष्ट बनते हैं। किसी भी अधिनियम के अंतर्गत पहली एक धारा जो होती है वो होती है उसके लागू होने से संबंधित। तो कंपनी अधिनियम की जो प्रथम धारा है, धारा एक सेक्शन दो, इस अधिनियम के प्रावधान के अनुसार धारा एक तत्काल प्रभाव से लागू हो जाएगी, जबकि राष्ट्रपति द्वारा इस अधिनियम को सहमति प्रदान की जाएगी। इसका अभिप्राय ये हुआ कि जिस दिन राष्ट्रपति ने इस अधिनियम की अनुमति दी, उस दिन से धारा एक तत्काल प्रभाव से लागू हो जाती है। अन्य धाराएँ एवं प्रावधान उस तिथि से लागू होंगे जो तिथि केंद्र सरकार द्वारा अधिसूचित की जाएगी। अधिनियम में ये प्रावधान है कि केंद्रीय सरकार इस अधिनियम की विभिन्न धाराओं के विभिन्न प्रावधानों को भिन्न भिन्न तिथियों से अधिसूचित कर लागू कर सकती है। नवीन कंपनी अधिनियम 2013 29 अगस्त 2013 से लागू माना गया, जिस दिन इसको राष्ट्रपति द्वारा अनुमति दे दी गई। इस अधिनियम के अंतर्गत प्रथम बार में अट्ठानवे धाराएँ, उनके कुछ उपखंड को 12 सितंबर 2013 से लागू कर दिया गया। तत्पश्चात दूसरी बार कुल एक सौ तिरासी धाराओं एवं उनके खंडों को 1 अप्रैल 14 से लागू किया गया। शेष धाराओं को प्रभावी करने की प्रक्रिया अभी भी जारी है।
अब देखिए ये कंपनी अधिनियम 1913 के उद्देश्य क्या हैं, क्यों बनाया गया है ये? इसके प्रमुख उद्देश्य में ये मान सकते हैं कि अधिक सुविधाजनक प्रावधानों के द्वारा कंपनियों में निवेश को प्रोत्साहन किया जाए। नंबर दो, व्यावसायिक विश्वसनीयता एवं आचरण के न्यूनतम मापदंडों को प्रतिपादित किया जाए। तीसरा, कंपनी के कार्यकलापों से संबंधित सभी उचित सूचनाओं के पूर्ण एवं नियोजित प्रकटीकरण को सुनिश्चित किया जाए। नेक्स्ट, अंशधारी जो कि कंपनी में पैसा लगाते हैं उनकी भागीदारी पर्याप्त हो, प्रभावी हो और नियंत्रण को सुनिश्चित करने हेतु, उनके हितों को संरक्षण करने हेतु ये कंपनी अधिनियम, नवीन कंपनी अधिनियम बनाया गया है। नेक्स्ट है कंपनियों के प्रबंध के लिए, यानी जो लोग कंपनी का प्रबंध करते हैं उन व्यक्तियों को उन, उनके कर्तव्यों के पालन हेतु बाध्य करना। नेक्स्ट है किसी भी कंपनी का संचालन अंशधारियों एवं जनसाधारण के हितों के प्रतिकूल नहीं किया जाना चाहिए। इस पर नियंत्रण करने के लिए भी इस कंपनी अधिनियम का निर्माण किया गया है। कहीं भी कहीं कार्यकलापों में कोई गड़बड़ी है तो हस्तक्षेप एवं जांच पड़ताल हेतु केंद्र सरकार को शक्तियां प्रदान इस अधिनियम के द्वारा दी गई हैं। भारत में संविधान के नीति निर्देश तत्वों के अनुरूप सामाजिक एवं आर्थिक नीति के उद्देश्यों को पूर्ण करना भी इसका एक उद्देश्य रहा है। नेक्स्ट है औपचारिक प्रक्रियाओं एवं अनुपालनाओं पर न्यूनतम व्यय द्वारा कंपनियों का संचालन एवं नवाचार को स्वायत्तता प्रदान की जाए। कम से कम खर्चे में इन कंपनियों को नवाचार किया जाए। नेक्स्ट है क्षेत्रीय विकास। क्षेत्रीय विकास का अभिप्राय कंपनियां जिस जगह पर स्थापित की जा रही हैं उसके आसपास का जो क्षेत्र है उसको उस क्षेत्रीय विकास में शामिल किया जाता है। क्षेत्रीय विकास को स्थायी, ठोस एवं व्यवहारिक कानूनी ढांचा उपलब्ध करवाना। नेक्स्ट है सतत रूप से विकसित हो रही आर्थिक क्रियाओं के प्रतिमानों की आवश्यकताओं, अपेक्षाओं के अनुरूप यथा समय एवं समुचित प्रतिक्रिया एवं आचरण करने में सहायता प्रदान करना। नेक्स्ट उद्देश्य इसका एक और है, क्षेत्रीय नियमन व्यवस्था में परस्पर विरोधी क्षेत्राधिकार को टालना भी एक उद्देश्य इसका रहा है और एक उद्देश्य निवेश एवं उन्नति के लिए सकारात्मक वातावरण तैयार करना, ये उद्देश्य इस कंपनी अधिनियम 2013 के रहे हैं। हालाँकि ये उद्देश्य पहले भी लगभग ऐसे ही थे, लेकिन इनको और प्रभावी और नियंत्रणकारी बनाने के लिए इस कंपनी अधिनियम का निर्माण किया गया है या इस कंपनी अधिनियम में पूरे कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में आमूलचूल परिवर्तन किया गया। अब आता है अधिनियम की प्रयुक्ति लागू होना किस प्रकार की कंपनियों पर किस रूप में लागू होता है। उसमें है 2013 में का जो प्रावधान है, जो कंपनी अधिनियम है, ये अधिनियम वर्तमान कंपनी अधिनियम और पूर्ववर्त जो भी कंपनी अधिनियम रजिस्टर्ड है उन सब पर ये अधिनियम लागू होता है। यह अधिनियम बीमा कंपनियों पर भी लागू होता है जब तक कि बीमा अधिनियम के को ओवररूल नहीं करे। इसका अभिप्राय ये है, क्योंकि बीमा कंपनियों पर बीमा अधिनियम 1938 एवं बीमा नियामक एवं विकास अभिकरण 1999 के द्वारा कंपनी के द्वारा बीमा कंपनियाँ शासित होती हैं, उनकी रूल्स के अनुसार संचालित होती हैं, लेकिन ये कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ दो हज़ार तेरह इन बीमा कंपनियों पर पूर्व में जो बीमा अधिनियम उन्नीस सौ अड़तीस और बीमा नियामक एवं विकास अभिकरण उन्नीस सौ निन्यानवे के प्रावधानों के प्रतिकूल नहीं हो, वहाँ उस सीमा तक लागू होगा। इसी प्रकार बैंकिंग एवं बीमाकारी कंपनियों पर भी इस अधिनियम के प्रावधान लागू होते हैं जब तक कि बैंकिंग विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के प्रावधानों के प्रतिकूल नहीं है। अर्थात वो अधिनियम बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास बीमा कंपनियों पर बैंकिंग कंपनियों पर लागू होते हैं, उसके अतिरिक्त उसकी सीमा के अंतर्गत ही ये कंपनी अधिनियम भी इन पर लागू होता है। विद्युत उत्पादन एवं वितरण में संलग्न सभी कंपनियों पर जब तक कि इस अधिनियम के प्रावधान विद्युत अधिनियम 2013 के प्रावधानों के प्रतिकूल नहीं है, लागू होते हैं। नेक्स्ट आता है, किसी विशेष अधिनियम से शासित कंपनी पर भी इस अधिनियम के प्रावधान उस अधिनियम के प्रावधानों के प्रतिकूल नहीं हो की सीमा तक लागू होंगे। इसी प्रकार किसी भी समय विशेष पर प्रभावी किसी अधिनियम के अधीन समामेलित निगम निकाय, जिसको बॉडी कॉरपोरेशन कहते हैं, जिसे केंद्रीय सरकार द्वारा अधिसूचित किया जाता है, पर भी ये अधिनियम लागू होगा। इसके अतिरिक्त इस अधिनियम के अधीन स्थापित साझेदारी, सीमित दायित्व वाली कम साझेदारी, सहकारी कंपनी, समिति या अन्य प्रकार की व्यावसायिक संस्था जिनके पंजीयन हेतु इस अधिनियम के अधीन आवेदन किया गया हो, इस पर भी ये कंपनी अधिनियम 2013 लागू होता है। इस 2013 कंपनी अधिनियम के अंतर्गत इसके लिए धाराएँ तीन सौ छियासठ से तीन सौ चौहत्तर जिन जो हम आगे इनका अध्ययन करेंगे, वो इस पर लागू होती हैं। इसके अतिरिक्त किसी भी अपंजीकृत अपंजीकृत कंपनी जो इस अधिनियम के अधीन अपने समापन हेतु आवेदन करती है तो इस अधिनियम के प्रावधान इन पे भी लागू होंगे। सभी विदेशी कंपनियों पर जो भारत में अपने व्यवसाय का संचालन करती हैं, उन पर भी ये कंपनी अधिनियम लागू होगा। उन सभी निधियों अथवा परस्पर लाभकारी समितियों पर भी ये अधिनियम केंद्र सरकार के राजपत्र में अधिसूचित करके लागू किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त देखिए, ये कंपनी अधिनियम जब इन कंपनियों पर लागू होता है तो इस अधिनियम में स्पष्ट रूप से ये व्यवस्था, कोई व्यवस्था नहीं है तो इस अधिनियम के प्रावधान ही प्रभावी होंगे, चाहे सीमा नियम तथा अंत नियम। देखिए, किसी भी कंपनी को संचालन करने के लिए कुछ नियम कंपनी अधिनियम के प्रावधान के अनुसार प्रत्येक कंपनी को जो रजिस्टर्ड है उसको लागू करने होते हैं, और वो अधिनियम दो रूप में होते हैं, एक होता है पार्षद सीमा नियम और एक होता है पार्षद अंतर नियम। पार्षद सीमा नियम अंतर नियम का अध्ययन हम बाद में करेंगे। मोटे रूप में ये जानने की ज़रूरत है कि कंपनी के पार्षद सीमा नियम तो कंपनी का एक प्रमुख आधार पत्र होता है जिनके लिए कंपनी स्थापित की जाती है, और पार्षद अंतर नियम कंपनी के वे नियम होते हैं जिनको पूरा करने के लिए कंपनी अपने व्यवसाय और उद्देश्य को पूरा करने के लिए जिन नियमों की पालना करती है। कोई भी प्रावधान पार्षद सीमा नियम के कंपनी अधिनियम के ऊपर ओवररूल्ड नहीं हो सकते। कंपनी अधिनियम के प्रावधान ही लागू होंगे, चाहे किसी भी कंपनी ने पार्षद सीमा नियम एवं अंतर नियमों में किसी प्रकार के प्रावधान कर रखे हों, लेकिन वो प्रावधान कंपनी अधिनियम 2013 के नियमों के अतिरिक्त नहीं हो सकते। ये थे कंपनी अधिनियम की प्रयुक्ति या लागू होना। अब आता है इस अधिनियम की कुछ मुख्य बातें जो पूर्व के कंपनी अधिनियम में नहीं थी, स्पष्ट रूप से लागू की गई हैं, या यूँ कह सकते हैं कि कंपनी अधिनियम दो तेरह में ऐसे कौन से मुख्य बातें हैं जो इसमें कंपनियों पर लागू की गई हैं।
कंपनी अधिनियम की प्रमुख विशेषताओं में जो ऐतिहासिक प्रावधान जिसको कह सकते हैं अपन, वे लागू किए गए हैं। उसमें पहला है लागू होना। लागू होना का मतलब है यह अधिनियम कब से लागू हो। कंपनी अधिनियम दो तेरह को लोकसभा द्वारा, जैसे कि अभी मैंने पूर्व में बताया है, 18 दिसंबर 2012 को लोकसभा द्वारा, 8 अगस्त 2013 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया। इस अधिनियम को राष्ट्रपति की सम्मति 29 अगस्त 2013 को प्राप्त हुई थी, अर्थात यह 29 अगस्त 2013 से प्रभावी माना जाएगा। दूसरा विषय वस्तु। विषय वस्तु का मतलब है कि इस कंपनी अधिनियम के अंतर्गत क्या क्या है, क्या धाराएँ हैं। तो देखिए, इस अधिनियम में कुल 29 तो है अध्याय, 470 धाराएँ तथा 7 अनुसूचियाँ हैं। पूर्व के जो कंपनी अधिनियम लागू था उन्नीस सौ छप्पन, उसमें कुल छह सौ अट्ठावन धाराएँ तथा 14 अनुसूचियाँ थी। नए अधिनियम की एक प्रमुख विशेषता ये भी है कि यह मूलतः नियमों पर आधारित अधिनियम है। इसके प्रावधान लागू करने के लिए केंद्रीय सरकार द्वारा एमसीए, कंपनी मामलों का मंत्रालय स्थापित किया गया है। उसके अधीन इस अधिनियम की पालना करवाई जानी जाती है, यानी एमसीए द्वारा इस पर पूरी निगाह रखी जाती है और उन पे जिम्मेदारी है एमसीए पर कि वो इन कंपनी अधिनियम की धाराओं की पालना सुनिश्चित कराए। तीसरा इसमें आता है प्रमोटर। प्रमोटर अर्थात प्रवर्तक, जो कि कंपनी की स्थापना करते हैं। भारत में पहला ऐसा अधिनियम है 2013 जिसमें प्रवर्तक शब्द की परिभाषा दी गई है। इससे पूर्व की कंपनी अधिनियम में प्रवर्तक की परिभाषा नहीं दी गई थी। प्रवर्तक को समझाया गया था कौन होता है, लेकिन इसमें प्रवर्तक की परिभाषा का उल्लेख किया गया है। जो परिभाषा क्या है ये हम आगे कंपनी अधिनियम का जब निर्माण अध्ययन अध्याय पढ़ेंगे तो उसमें ये चीज़ आएगी। तीसरा है एकल व्यक्ति कंपनी।
देखिए, एकल one man one person company, ये कंसेप्ट बिल्कुल नया है। पूर्व की कंपनी अधिनियम में व्यवस्था नहीं थी। भारत में एकल कंपनी की अवधारणा को पहली बार इस अधिनियम द्वारा मान्यता प्रदान की गई है। भारत में कोई भी व्यक्ति, एकाकी व्यक्ति इस अधिनियम के अंदर कंपनी की स्थापना कर सकता है। ये पहली बार लागू। नेक्स्ट है लघु संबंध एवं निष्क्रिय कंपनियों की अवधारणा। इस अधिनियम में लघु कंपनी, संबंध कंपनी तथा निष्क्रिय विशुद्ध कंपनी की अवधारणा अवधारणा को शामिल किया गया है। इसकी परिभाषा भी दी गई है। इसके अतिरिक्त निजी कंपनी के लिए सदस्यों की अधिकतम सीमा को 50 से बढ़ाकर 200 कर दिया गया है। यानी पूर्व के उन्नीस सौ छप्पन की जो कंपनी अधिनियम था उसमें अधिकतम सदस्यों की सीमा थी 50 और न्यूनतम थी दो। अब इसे बढ़ा करके 50 से 200 कर दिया गया। एक प्रमुख चेंज है। नेक्स्ट निगमीय सामाजिक दायित्व की अवधारणा। इस कंपनी अधिनियम दो हज़ार तेरह में एक विशेष परिवर्तन निगी निगमीय सामाजिक दायित्व का प्रावधान है। अर्थात ये सामाजिक दायित्व की अवधारणा नई नहीं है, अवधारणा तो पुरानी है, लेकिन 2013 में 2013 कंपनी अधिनियम के अंतर्गत ये प्रावधान कर दिया गया है कि कोई भी विशेष प्रकार की कंपनी अपने पिछले तीन वर्षों के औसत लाभ के दो प्रतिशत राशि निगमीय दायित्वों की क्रियाओं पर व्यय करना अनिवार्य होगा। और ये व्यय का कार्य क्षेत्र यानी कहाँ करेंगी, ये व्यय क्या जाएगा अपने आसपास के इलाकों को प्राथमिकता देते हुए। तो ये प्रावधान कर दिया गया है कि जो कुछ कंपनियां हैं जिनको पिछले तीन वर्षों का जो अपना लाभ है उसका दो प्रतिशत सामाजिक दायित्वों पर खर्च करना हो। सामाजिक दायित्वों में हम शामिल कर सकते हैं समाज के हितों के लिए कोई भी कार्य करना, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो या और किसी क्षेत्र में हो, क्षेत्रीय समस्याओं को ध्यान में रखते हुए वे किया जा सकता है। तो ये एक अनिवार्य प्रावधान इसमें किया गया है। नेक्स्ट, इस अधिनियम की विशेषताओं में प्रतिभूतियों का निजी आधार पर निर्गमन। देखिए, इस अधिनियम में निजी आधार पर प्रतिभूति निर्गमन की व्यवस्था की गई है। कंपनियां पर्यावरण जारी कर, पर्यावरण क्या होता है? पर्यावरण होता है कंपनी जब जनता से अभिदान आमंत्रित करती है, पूंजी आमंत्रित करती है, तो उनको कंपनी के बारे में सूचना देने के लिए पर्यावरण जारी किया जाता है। तो कंपनियां पर्यावरण जारी कर प्रतिभूतियों के सार्वजनिक निर्गमन जो करती थी पहले, वो अब जब करेंगी तो इसके साथ साथ चाहें तो निजी आधार पर प्रतिभूतियों के निर्गमन के लिए भी का कार्य भी वो पर्यावरण के द्वारा कर सकती हैं। पहले ये व्यवस्था नहीं थी, ये नई व्यवस्था कंपनी अधिनियम 2013 में की गई है। नेक्स्ट है संचालन मंडल, संचालक मंडल, बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर। कंपनियों में संचालन मंडल का गठन तो हमेशा से ही होता है, किंतु इस अधिनियम में जो अभी मैंने आपसे पूर्व बताया था कि एकल कंपनी की स्थापना कोई व्यक्ति रजिस्टर्ड करवा सकता है, वो कंपनी यानी एकल व्यक्ति कंपनी में कम से कम एक संचालक होना अनिवार्य है। उस कंपनी में एक संचालन आवश्यक रूप से नियुक्त किया जाएगा। अधिकतम संचालकों की संख्या जो सब में है वो पंद्रह है। निजी कंपनी एक एकल कंपनी में भी अधिकतम संचालकों की संख्या संचालकों की संख्या पंद्रह हो सकती है, लेकिन एकल कंपनी में कम से कम एक संचालक आवश्यक नियुक्त किया जाएगा। ये प्रावधान इस अधिनियम के अंतर्गत कर दिया गया है। नेक्स्ट है निवासी संचालक। इस अधिनियम के द्वारा पहली बार यह व्यवस्था की गई है कि प्रत्येक कंपनी के संचालक मंडल में कम से कम एक संचालक ऐसा होगा जो पूर्व के कैलेंडर वर्ष में एक सौ बयासी दिन भारत में रहा हो। यह नवीन प्रावधान है, पहले नहीं था। यानी ऐसा व्यक्ति कम से कम एक व्यक्ति अवश्य होगा जो भारत में पिछले कैलेंडर वर्ष में एक सौ बयासी तक भारत में रहा हो। यह प्रावधान नया है। एक प्रावधान नया और है, महिला संचालक, वुमेन डायरेक्टर। कंपनी अधिनियम 2013 में व्यवस्था की गई है कि कुछ विशेष प्रकार की कंपनियों, विशेष प्रकार की कंपनियाँ, वे कंपनियाँ कौन सी होंगी? वे कंपनियाँ जो केंद्र सरकार निर्धारित करेगी। अगर केंद्र सरकार ने कुछ कंपनियाँ निर्धारित की हैं तो केंद्र सरकार उन कंपनियों में कंपनियों के संचालक मंडल में कम से कम एक महिला संचालक की नियुक्ति का प्रावधान लागू कर सकती है। यानी एक महिला संचालक आवश्यक रूप से होगी और वो कंपनियाँ केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित कंपनियाँ होंगी। तो एक ये नया प्रावधान होगा जहाँ महिला संचालकों की नियुक्ति 2013 के अधिनियम में प्रावधान, नियुक्ति का प्रावधान किया गया। नेक्स्ट है स्वतंत्र संचालक, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। नए कंपनी अधिनियम के द्वारा यह अनिवार्य किया गया है कि प्रत्येक सूचीबद्ध कंपनी के संचालन मंडल में कम से कम एक तिहाई संचालक स्वतंत्र होंगे। इसके अतिरिक्त केंद्रीय सरकार को यह शक्ति भी दी गई है कि वह किसी भी वर्ग की कंपनियों में संचालन वर्ग की कंपनियों के संचालन मंडल में न्यूनतम संख्या को निर्धारित भी कर सकती है।
एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि कंपनी अधिनियम जो रजिस्टर लिस्टेड कंपनियाँ हैं, उनको नियमन रेगुलेशन करने का कार्य सेबी के द्वारा किया है, security exchange board of India. यानी इन लिस्टेड यानी सूचीबद्ध कंपनियों का <clears throat> की जो नियंत्रण का सर्वोपरि बॉडी जो है वो है सेबी। अतः कंपनी संचालन मंडल में स्वतंत्र स्वतंत्र संचालकों की संख्या निर्धारित करने की शक्ति सेबी की को प्राप्त है और केंद्र सरकार भी सेबी के माध्यम से ही कंपनियों पर नियम नियंत्रण स्थापित रखती है। नेक्स्ट जो 2013 का प्रावधान है वो है कम संचालन समितियों के निर्माण की अनिवार्यता। इस 2013 के कंपनी अधिनियम में एक व्यवस्था ये की गई है कि सभी सूचीबद्ध कंपनियों या उस वर्ग की कंपनियों को जिन्हें केंद्र सरकार निर्धारित करेगी को संचालन मंडल के सदस्यों की निम्नलिखित कुछ बातें हैं, समितियों का गठन अनिवार्य होगा। नहीं, कुछ समितियाँ ऐसी हैं जो अनिवार्य रूप से गठित करनी होंगी प्रत्येक कंपनी। पहले ऐसा नहीं था, छप्पन के अधिनियम में ऐसा नहीं था। इसमें कौन से एक तो अंकेक्षण समिति नियुक्त करनी होगी, एक नामांकन एवं पारिश्रमिक समिति का निर्माण किया जाएगा और एक होगी हितकारी संबंध समिति। ये तीन समितियाँ 2013 के प्रावधान के अनुसार प्रत्येक सूचीबद्ध कंपनी को या उस वर्ग की कंपनी जिसे केंद्र सरकार निर्धारित करे उनको ये समितियाँ बनानी होंगी। नेक्स्ट नया प्रावधान है प्रमुख प्रबंधकीय पदाधिकारियों की नियुक्ति संबंधी प्रावधान। इस अधिनियम में प्रमुख प्रबंधकीय पदाधिकारियों यानी कर्मचारियों शब्दावली का प्रयोग किया गया है। अधिनियम में ये कहा गया है कि निर्धारित वर्गों की कंपनियों में कुछ प्रमुख प्रबंधकीय पदाधिकारी नियुक्त किए जाएँगे। वो कौन से हैं? पहला है प्रबंध संचालक अथवा प्रमुख कार्यकारी अधिकारी अथवा प्रबंधक, दूसरा कंपनी सचिव और तीसरा है प्रमुख वित्तीय अधिकारी। ये तीन व्यक्ति की मैनेज मैनेज मैनेजरियल पर्सन के एम सी प्रमुख प्रबंधकीय पदाधिकारी नियुक्त किए जाने आवश्यक हैं। इस 2013 कंपनी अधिनियम में ये प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट प्रावधान है संचालकों तथा प्रमुख प्रबंधकीय पदाधिकारियों एवं प्रतिभूतियों के भावी सौदे तथा आंतरिक सूचना आधारित सौदे करने पर निषेध। ये एक आवश्यक इसको ध्यान देने की ज़रूरत है। कंपनी के कोई भी पदाधिकारी, चाहे वो संचालक मंडल में हो, चाहे प्रबंधकीय पदाधिकारी हो, प्रतिभूतियों के भावी सौदे नहीं करेगी। कोई भी कंपनी का पदाधिकारी इनसाइड ट्रेडिंग, आंतरिक सूचना आधारित का कार्य नहीं कर सकता, उन पे ये प्रतिबंध लगा दिया गया है। कंपनी अपनी कंपनियों की आंतरिक सूचना के आधार पर कुछ प्रबंधकीय पदाधिकारी इस तरह का एक एक्टिविटी में पूर्व प्रचलन में रहे हैं और उन्होंने इस तरह की इनसाइड ट्रेडिंग का कार्य किया है जो गलत है, नियम विरुद्ध है, तो इसको प्रावधान कर दिया गया है तो अब कोई भी इस तरह की एक्टिविटी में बिल्कुल सम्मिलित नहीं रहेगा। नेक्स्ट है सचिवीय मानकों का पालन। इस अधिनियम में देखिए, कंपनी अधिनियम के अंतर्गत एक सचिवीय पद्धति दी हुई है जो आपके पुरानी पुस्तकों में भी मिलेगी। अब इस नियम कंपनी अधिनियम 2013 में प्रावधान कर दिया गया है, आवश्यक कर दिया गया है कि प्रत्येक कंपनी का कंपनी सचिव कंपनी की साधारण सभाओं, संचालकों की सभाओं इत्यादि में सचिव मानकों की अनिवार्य रूप से पालना करेगा। इसका मतलब है कि जो नियम सचिव पद्धति के दिए हुए हैं उनका अब सभी नियमों का पालन करना आवश्यक होगा। और कंपनी अधिनियम सचिव संस्थान जो है उसके द्वारा इनकी पालना करवाई जानी सुनिश्चित की जाएगी। केंद्र सरकार द्वारा अनुमोदित जो भारतीय कंपनी अधिनियम संस्थान है उसके द्वारा इन नियमों की पालना करवाई जाएगी। ये है नियम। नेक्स्ट है सचिवीय अंकेक्षण प्रतिवेदन। इस अधिनियम में पहली बार ये व्यवस्था भी की गई है कि प्रत्येक सूचीबद्ध कंपनी केंद्रीय सरकार द्वारा निर्धारित किए गए वर्ग या वर्गों की कंपनियों को अपने संचालकों के प्रतिवेदन के साथ एक सचिवीय अंकेक्षण प्रतिवेदन भी संलग्न करना होगा। पहले ये नियम नहीं था, तो अब ये कर दिया गया है कि प्रत्येक कंपनी का सचिव है वो अपना एक प्रतिवेदन भी प्रस्तुत करेगा और वो अपने लेखा जो रिकॉर्ड रजिस्ट्रार को दिया जाता है उसके साथ ही प्रतिवेदन वहाँ उपलब्ध करवाया जाएगा। नेक्स्ट है वार्षिक साधारण सभा प्रतिवेदन, रिपोर्ट ऑन एजीएम। देखिए, प्रत्येक कंपनी की एक वार्षिक साधारण सभा होती है। सभा कई प्रकार होती है, लेकिन मेन है कि सभी कंपनियों को प्रतिवर्ष एक सभा बुलानी होती है जिसको वार्षिक साधारण सभा कहते हैं, जिसमें कंपनी अपने लेखा विवरण तैयार करती है, वित्तीय विवरण तैयार करती है। तो प्रत्येक सूचीबद्ध कंपनी अपनी वार्षिक साधारण सभा पर एक प्रतिवेदन भी तैयार करेगी और ये प्रतिवेदन सभा के संपन्न होने के तीस दिनों के भीतर निर्धारित शुल्क के साथ रजिस्ट्रार को प्रस्तुत करना होगा। ये होता है कंपनी रजिस्ट्रार, यानी कंपनी को नियंत्रण और करने के लिए या शासित करने के लिए या जहाँ भी कंपनी रजिस्ट्रेशन होता है उस कंपनी का रजिस्ट्रार होता होता है, वहाँ उसका रजिस्ट्रेशन होता है। प्रत्येक राज्य में कंपनी रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रार ऑफिस होता है जो केंद्र सरकार के प्रतिनिधि रूप में कार्य करता है। वहाँ पर ये निर्धारित शुल्क के साथ वार्षिक साधारण सभा का प्रतिवेदन प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। तीस दिनों के भीतर ये प्रतिवेदन दिया जाएगा। नेक्स्ट है एक समान वित्तीय, एक समान वित्तीय वर्ष। अब ये प्रावधान कर दिया है कि कोई भी कंपनी वित्तीय वर्ष का निर्धारण अपनी मर्जी से नहीं कर सकती। यानी ये कर दिया गया है कि प्रत्येक कंपनियों के वित्तीय वर्ष कोई विशेष परिस्थितियाँ या अपवादजनक स्थिति है तो उनको छोड़ करके प्रत्येक वर्ष 31 मार्च को ही होगा। यानी प्रत्येक कंपनी का वित्तीय वर्ष का जो समापन है, जो है वो 31 मार्च को समाप्त मान होगा। कंपनी अपनी मर्जी से अपने वित्तीय वर्ष का निर्धारण नहीं कर सकती। कुछ विशेष परिस्थितियों को छोड़ करके ये इकतीस मार्च सबके लिए अनिवार्य कर दिया गया। नेक्स्ट है वित्तीय विवरण। वित्तीय विवरण का यहाँ अभिप्राय ये है कि पहले कंपनी अधिनियम में बैलेंस शीट या लाभ हानि खाता आदि शब्दों का यूज प्रयोग किया जाता है, लेकिन अब इन सब के लिए ये कर दिया गया है कि अब एक शब्द यूज प्रयोग में लिया जाएगा वित्तीय विवरण, यानी सबके लिए वित्तीय विवरण शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें वित्तीय विवरण पद में नगद प्रवाह विवरण, अन्य विवरण सभी सम्मिलित हो जाएंगे। बैलेंस शीट भी इसमें आ जाएगी, नगद प्रवाह विवरण भी आ जाएगा, सब इसमें आ जाएगा। वित्तीय विवरण बोल का नाम इसको दे दिया गया। नेक्स्ट है समेकित एकीकृत वित्तीय विवरण। यहाँ समेकित का मतलब है कि यदि कोई कंपनी, रजिस्टर्ड कंपनी की कोई सहायक कंपनियां हैं या उसका कोई अन्य संयुक्त <clears throat> कोई बिजनेस है, उस कंपनी को अपने स्वयं की वित्तीय विवरण के अतिरिक्त अपने एक समेकित वित्तीय विवरण प्रस्तुत करना होगा जो साधारण सभा में प्रस्तुत किया जाएगा, वार्षिक साधारण सभा में। यानी प्रत्येक कंपनी को अपने सभी बिजनेस, सहायक कंपनियों के बिजनेस को सम्मिलित करते हुए वित्तीय विवरण समेकित कंसोलिडेटेड वित्तीय विवरण प्रस्तुत करना होगा वार्षिक साधारण सभा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय वित्तीय प्रतिवेदन एजेंसी का गठन। इस कंपनी अधिनियम के एक प्रावधान ये भी किया गया है कि लेखांकन एवं अंकेक्षण मानकों की अनुपालना सुनिश्चित कराने के लिए राष्ट्रीय वित्तीय प्रतिवेदक एजेंसी का गठन की व्यवस्था की गई है, जो कि इन मानकों के अनुसार कंपनी को संचालन पर करने के लिए, पर निगाह रखने के लिए <clears throat> या नियंत्रण करने के लिए ये एजेंसी कार्य करेगी। राष्ट्रीय वित्तीय प्रतिवेदक एजेंसी की स्थापना। ये एजेंसी लेखांकन या अंकेक्षण मानकों की अनुपालना को सुनिश्चित करवाएगी और आवश्यकता पड़ने पर इन कंपनियों को आवश्यक सलाह भी प्रदान करेगी। ये कार्य इस राष्ट्रीय वित्तीय प्रतिवेदक एजेंसी का रहेगा। नेक्स्ट है आंतरिक अंकेक्षण की अनिवार्यता। इस अधिनियम के द्वारा निर्धारित वर्ग या वर्गों की कंपनियों के लिए आंतरिक अंकेक्षण को अनिवार्य कर दिया गया है। इस ऐसी कंपनियाँ आंतरिक अंकेक्षक नियुक्त करेंगी, यानी जो अंकेक्षण कार्य करेगा उसका आंतरिक अंकेक्षक कहते हैं। वो कौन होगा? वो कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट अथवा आईसीडब्ल्यू कॉस्ट अकाउंटेंट अथवा कंपनी संचालक द्वारा निर्धारित किसी पेशेवर व्यक्ति हो सकता है। तो एक व्यक्ति ऐसा होगा, या चार्टर्ड अकाउंटेंट होगा, या आईसीडब्ल्यू का मेंबर होगा, या कंपनी या संचालन मंडल किसी पेशेवर व्यक्ति की सेवाएँ लेगी जो अंकेक्षण अंकेक्षण आंतरिक अंकेक्षण का कार्य करेगा। नेक्स्ट है अंकेक्षकों का चक्रानुक्रम। ये विशेष प्रावधान और महत्वपूर्ण प्रावधान, इसे ध्यान से सुनने की आवश्यकता है। इस अधिनियम द्वारा अंकेक्षकों के लिए प्रत्येक पाँच वर्षों का एक चक्रानुक्रम व्यवस्था कर दी गई है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका अभिप्राय ये है कि किसी भी कंपनी में व्यक्ति को अंकेक्षक के रूप में पाँच वर्ष से अधिक अवधि के लिए नियुक्त नहीं किया जा सकता था, किया जा सकता है। पहले ये प्रावधान नहीं था, अब ये कर दिया गया है कि कोई भी एक व्यक्तिगत अंकेक्षक एक कंपनी में लगातार पाँच वर्ष तक ही अंकेक्षक रह सकता है। यदि अंकेक्षक रूप में कंपनी है, कोई फर्म है, व्यक्तिगत नहीं है, फर्म है, तो वह पाँच पाँच वर्ष यानी दो बार इस प्रकार से किसी कंपनी के अंकेक्षक के रूप में कार्य कर सकते। उसका कार्यकाल दो, लगातार दो अवधि ऐसी हो सकती है, पाँच वर्ष, यानी दस वर्षों के लिए कोई ऑडिटर संस्था किसी कंपनी की ऑडिटिंग कर सकती है। और इसके अलावा एक व्यक्ति अधिकतम 20 कंपनियों का अंकेक्षण ही रह सकता है, यानी एक व्यक्ति जो अंकेक्षण का कार्य करता है वो कोई भी अधिकतम 20 कंपनियों में अंकेक्षण का कार्य करेगा, इससे अधिक कंपनियों में अंकेक्षण का कार्य नहीं करेगा। ये प्रावधान भी 2013 में लागू कर दिया गया। नेक्स्ट इसमें आता है गंभीर कपट अन्वेषण कार्यालय। देखिए, कंपनियों की कपट और अंकेक्षण में गड़बड़ी के लिए संस्थाएँ पहले भी नियुक्त थी, लेकिन अब <clears throat> जो आ, किसी भी कंपनी के द्वारा की जाने वाली गड़बड़ी या धोखाधड़ी, कपट गंभीर प्रकृति का है तो इस अधिनियम में ये जो गंभीर कंपट गंभीर अन्वेषण कार्यालय है, कपट गंभीर गंभीर कपट अन्वेषण कार्यालय जो पूर्व में चलता लेकिन इसे अब कानूनी मान्यता दे दी गई है। केंद्र सरकार को यह शक्ति दी गई है कि वे किसी भी कंपनी के कार्यकलापों का अन्वेषण का कार्य इस कार्यालय को सौंप सकती है। कार्यालय, ये कार्यालय किसी भी मामलों की जाँच प्रारंभ कर लेने के बाद में इन मामलों में किसी भी एजेंसी के हस्तक्षेप नहीं करने दिया जाएगा। ये स्वतंत्र रूप से अंकेक्षण जाँच का कार्य करेगी और केंद्र सरकार को रिपोर्ट करेगी। नेक्स्ट है अधिकरण एवं अपीलीय अधिकरण। अधिनियम में एक राष्ट्रीय कंपनी विधान अधिकरण तथा राष्ट्रीय कंपनी विधान अपील अधिकरण की स्थापना का प्रावधान भी कंपनी अधिनियम 2013 में किया गया है। ये दोनों ही संस्थाएँ कंपनी अधिनियम के प्रावधानों के प्रशासन में सहयोग करने के उद्देश्य से बनाई गई हैं। नेक्स्ट है विशेष न्यायालय। अपराधों की शीघ्र सुनवाई को सुनिश्चित करने के लिए इस अधिनियम में विशेष न्यायालय गठन का प्रावधान भी किया गया है। इसके अलावा मध्यस्थता समझौता, इस अधिनियम में यदि कोई कंपनी का मामला विचाराधीन है न्यायालय में, अभिकरण में, तो इस यानी कोई समझौता नहीं हुआ अभी तक, केस चल रहा है और उस दौरान ही अगर चाहें तो कंपनियाँ ऐसे मामलों को निपटाने के लिए मध्यस्थता एवं समझौता भी कर सकती हैं और समझौते के द्वारा इस मामले को निपटा सकती हैं। ये व्यवस्था भी इसमें की गई है। अगर समझौता व्यवस्था के तहत मध्यस्थता के द्वारा किसी मामले को निपटा लिया जाता है तो <clears throat> जो कोर्ट में जो केस चल रहा है, जो विचाराधीन है, वो उस रूप में उसका निस्तारण संभव हो सकता है। नेक्स्ट है समापन की दशा में कर्मचारी के अधिकार। एक बहुत अच्छा प्रावधान 2013 में किया गया है। इस अधिनियम में ये व्यवस्था की गई है कि यदि किसी कंपनी का समापन किया जाता है तो ऐसी स्थिति में कंपनी को कर्मचारियों के दो वर्षों तक के बकाया पारिश्रमिक का भुगतान करना होगा। इसके अतिरिक्त कर्मचारियों को उनके बकाया के भुगतान में ऋणदाताओं से पहले अधिकार दिया गया है। इसका मतलब ये हुआ, देखिए कोई भी कंपनी का जब समापन होता है तो एक न्यायालय द्वारा या केंद्र सरकार द्वारा एक लिक्विडेटर नियुक्त किया जाता है जो कि कंपनी की समापन की कार्रवाई करता है। और समापन की कार्रवाई में वो करता है कंपनी के लेनदारों को भुगतान करने के लिए जो देनदार हैं, जो लाइव, जो कंपनी के असेट्स हैं, उनको उनके बीच में बंटवारा करता है या उन, उनका पेमेंट करता है। तो सर्वप्रथम पेमेंट जो है किया जाता है लिक्विडेटर वो जाता है ऋणदाताओं को। लेकिन इस कंपनी अधिनियम 2013 में प्रावधान कर दिया गया है कि इन लेनदारों से पूर्व यानी कंपनी का लिक्विडेटर सर्वप्रथम कंपनी के कर्मचारियों का भुगतान करेगा, उसके बाद ऋणदाताओं का भुगतान करेगा, उसके बाद प्रेफरेंस शेयर है और फिर है लास्ट में होते हैं अंशधारी, उनको भुगतान किया जाएगा। तो सर्वप्रथम कंपनी के समापन की स्थिति में कंपनी के कर्मचारियों का भुगतान किया जाएगा। ये बहुत ही दूरगामी परिणाम वाला प्रावधान इस अधिनियम के अंतर्गत किया गया है। इसके अलावा वर्ग कार्यवाही, इस इस अधिनियम में एक प्रावधान ये भी किया गया है कि कोई भी निर्धारित संख्या में कंपनी सदस्य, ऋणदाता या निक्षेपकर्ता यानी जो कंपनी में पैसा लगाते हैं, उसका कोई भी समूह या वर्ग कंपनी के विरुद्ध कार्यवाही प्रस्तुत कर सकता है यदि कंपनी के कार्यकलापों का प्रबंध कंपनी के हितों के प्रतिकूल संचालित किया जाए। यानी कंपनी के खिलाफ कंपनी अगर ठीक से नहीं चल रही है और निक्षेपकर्ताओं या कर्मचारियों या अंशधारियों के हितों के विरुद्ध कार्य कर रही है, तो इन वर्गों का कोई भी समूह इस कंपनी के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए वाद प्रस्तुत कर सकता है। एक नया प्रावधान ये भी किया गया है। इसके अलावा चूँकि आजकल सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ई प्रबंध किया जाता है, इसलिए इसमें कुछ प्रावधान 2013 में ये भी किए गए हैं। ई प्रबंध प्रशासन की व्यवस्था की गई है, जिसमें कंपनी के संचालन या संचालन मंडल जो है वो मंडल की सभाओं में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या अन्य किसी ऑडियो विजुअल साधन का उपयोग कर सकते हैं और उनके द्वारा भागीदारी निश्चित कर सकते हैं। केंद्रीय सरकार द्वारा कोई निर्धारित वर्ग है या उनका कोई प्रतिनिधि है, वो भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के द्वारा कंपनी के सभाओं में भाग ले सकते हैं। संकल्प पारित करने में मतदान कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के द्वारा मतदान कर सकते हैं, अपनी भागीदारी कर सकते हैं। और इसके अलावा कंपनी के जितने भी प्रलेख हैं वो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से प्राप्त किए जा सकते हैं और इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से भेजे भी जा सकते हैं। इसी तरह के ई अभिशासन यानी ई गवर्नेंस, इस अधिनियम के अंतर्गत ये व्यवस्था नई अवधारणा जो है इसको भी शामिल किया गया है। इस में प्रलेखों प्रपत्रों को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से फाइल किया जा सकता है, यानी जो भी कंपनी प्रपत्र हैं वो डिजिटली इनको रखा जा सकता है और इनके निरीक्षण की व्यवस्था भी डिजिटली हो सकती है। कोई भी इनकी कंपनी के निरीक्षण करना चाहता है प्रलेखों का तो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से निरीक्षण कर सकता है। और अंत में कंपनी अधिनियम की विशेषताओं में इस 2013 में आता है चेतना या जागृति व्यवस्था। विजिबल मैकेनिज्म का मतलब ये है कि नए कंपनी अधिनियम में जो सूचीबद्ध कंपनियां हैं या केंद्र सरकार निर्धारित वर्ग की कोई कंपनियां हैं में चेतना जागृति व्यवस्था की व्यवस्था की गई है। विसल ब्लोविंग कहते हैं इसको। विसल ब्लोविंग का मतलब है कि कंपनियां से अपेक्षा की जाती है कि वे जिस समाज में जहाँ पर रह कर के कार्य करती हैं उस समाज के हितों के अगेंस्ट में कोई कार्य नहीं करें। इसको कहते हैं नीतिशास्त्रीय आचरण। यानी कंपनी एक पूर्व निर्धारित सामाजिक हितों के लिए उपयोगी आचरण का निर्माण करेगी और उसकी पालना करेगी, उसको कहते हैं नीतिशास्त्रीय आचरण। तो नीतिशास्त्र के आचरण आचरण को लागू करने के लिए इस तरह की व्यवस्था भी इसमें की गई है। ये है आज का अपना ये समापन, जिसमें हमने देखा है भारत में कंपनी विधान का परिचय, कंपनी अधिनियम 2013 अधिनियम के उद्देश्य, लागू किन कंपनियों पर किस प्रकार की कंपनियों हुआ और इस अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं जो पूर्व में नहीं कंपनी अधिनियम में नहीं थी इसमें की गई, उनकी मोटे मोटे रूप में अपनी इनकी चर्चा की है। धन्यवाद।